ब्रिशब रासी वालों का आज का दिन यनी की 13 दिसंबर 2020 का दिन कैसा बीतेगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 13 दिसंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है चतुर दसी नक्षत्र है अनुराधा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है रभी वार आज के दिन सुर्य उधे का समय है साथ बजी के पाँच मिनट में सुर्य अस्त का समय है पाँच बजी के पचीस मिनट में रितू है है मन्त आज का दिन काल है 10 घंटे 20 मिनट 28 सेकेंड का महिना है मार्ग सिर्ष आज के दिन शुभ समय सुरू होता है 11 बज के 50 मिनट एम से 12 बज के 20 मिनट पीम तक अशुभ काल सुरू होता है 4 बज के 3 मिनट पीम से 4 बज के 44 मिनट पीम तक राहु काल सुरू होता है 4 बज के 8 मिनट पीम से 5 बज के 25 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो के नीचे जय हनुमान कमेंट कर दें इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले शमय का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें मित्रों सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ आपके काम काज आपके बेपार बेबसाई के बारे में दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक कारोबारी हैं बेपारी हैं तो आने वाले शमय के दोरान आपके बेपार के छित्र में आपके कारोबार के छित्र में आगे बढ़ने का मौका आपको बहुत जयादा मिलेगा क्योंकि आने वाले शमय के दौरान आपका बेपार आपका बेबसाए बहुत ही जयादा बिहतर और शांदार होगा मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके प्रेम शंबंध में कोई भी बाहरी इंसान इंटर फेयर करता है दखल अंदाजी करता है तो आने वाले शमय के दौरान आपके प्रेम शंबंध के मामलों में पड़ेशानी का शामना आपको बहुत जयादा करना होगा तो आने वाले शमय के दौरान आप अपने प्रेम शंबंध के मामलों में शाबधानी बरतने का पड़ेयास करें क्योंकि यह आपके आने वाले शमय के लिए बहुत ही जयादा आबश्यक है मित्रों आने वाले शमय के दौरान अगर आपके घर पड़िबार की बात करें तो घर पड़िबार के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत जयादा बिहतर और शांदार है आने वाले शमय के दौरान आपके घर का माहौल आपके घर का वातबरन बहुत ही जियादा बिहतर और शांदार होगा आने वाले शमय के दौरान आपके घर के लोगों का साथ आपके घर के लोगों का सपोर्ट आपको बहुत जियादा मिलेगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दौरान आपके लिए अनोखा तोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक क्या है मित्रों आने वाले शमय के दौरान अपने समय को बिहतर और सांदार बनाने के लिए आपको करना क्या है कि मसूर की दाल और कुछ पैसे किसी भी गडीब लाचार बेबस ऐसे लोगों को दान कर दें अगर आप ऐसा करती हैं तो आपका आने वाला शमय बहुत जियादा बिहतर और शांदार होगा मित्रों आने वाले समय के दौरान आपके लिए भाग्य साली रंग है नारंगी और सुनहरा आपके लिए भाग्य साली अंक है वन यानी की एक तो यही था आपके आने वाले समय कारा सी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दें धन्यवाद